Hey, how's it going man? आप देख रहे हैं MGTOW India A K A the INDIAN Bachelor. Channel name बहुत जल्दी चेंज करने वाला हूँ मैं, सो स्टे ट्यून्ड। तो ये है Jessica Simpson, एक ज़माने की बहुत बड़ी मॉडल और एक डिसेंट एक्ट्रेस। तो ये लेफ़्ट साइड पे पिक्चर होगी 2003 2004 की, और राइट साइड पे है 2019 की पिक्चर, तो बेसिकली 15 इयर्स के बाद। <laughs> तो बहन चोद यार, वर्ल्ड की एक टॉप मॉडल का हालत ऐसी हो सकती है, तो आप अपने एवरेज इंडियन गर्ल्स की बस आप इमेजिन कीजिए। हम जो MGTOW और REDPILL के लोग जो बात करते हैं, the wall, woman will be hit by the wall, जो बोलते हैं इसे बोलते हैं, ये एक प्राइम एग्जाम्पल है। तो इट्स नॉट ए जोक, अगर ये एलीट मॉडल्स को अफेक्ट कर सकता है तो कोई भी औरत को, कोई भी औरत को अफेक्ट करेगा। तो इसीलिए बोलते हैं कि सिम्प ना करे, सिम्प ना करे, क्योंकि looks will fade for women. ये लोग तीस के बाद ख़त्म हो जाते हैं और हम लोग फोर्टी तक, इफ़ वेल मेंटेन्ड, हम लोग फोर्टी में भी हॉट होते हैं। हमारी sexual market value forty, forty five तक नहीं गिरती। औरत की थर्टी रीच करते ही ख़त्म है। तो इसकी शादी हुई थी टू थाउजेंड फाइव में, टू थाउजेंड फोर में आई थिंक, एंड ये है उसका फर्स्ट हस्बैंड। एकदम प्राइम में शादी किया था इससे, डेट करके प्राइम में शादी किया था। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं, good good choice, trophy wife थी यार। So I don't mind saying कि गुड डिसीजन, टॉप मॉडल के साथ शादी किया है। चुदी भी थी ऑब्वियसली, काफ़ी बॉयफ्रेंड्स फक बॉय साथ चुदी भी होगी, लेकिन वो टॉप मॉडल थी, टॉप एक्ट्रेस थी, बहुत फेम था। एंड ऑब्वियसली ये भी काफ़ी फेमस पर्सनालिटी है, तो कर लेते हैं आपस में। uh, लेकिन she is a ten out of ten, so okay that's fine. <laughs> ठीक है, डिवोर्स हुआ फिर ये दोनों का, दो साल थे ये लोग साथ में। उसके बाद 2014 में सेकेंड मैरिज हुई है इसकी, एंड ये हाल है उसका। 2014 से 2018-19 तक एकदम ख़त्म बंदी से शादी किया है ये simp, ex N F L player, ex rugby player है। आप लोग समझते हैं कि यार जो बड़े मिलियनेयर्स होते हैं ये लोग सिम्प नहीं होते क्योंकि बहुत लड़कियां मिलती होगी, लेकिन नहीं, अब ये ऐसी सांड के साथ शादी किया है, एकदम ख़त्म बंदी, एकदम चुदी हुई, बॉडी काउंट्स हो गए पचास इसके, क्रीम पाइज ली हुई है, फेशियल्स लेकर होगी, एंड ऐसी ख़त्म बंदी के साथ शादी किया है। तो बेसिकली जैसा हम स्टार्ट किए थे, जो मीम और फैक्ट से जो स्टार्ट किए थे, if she doesn't want me during her prime, she doesn't deserve me during her decline.
It's extremely right. तो हम जैसा कि बात करते हैं हमेशा, तो हम जैसा कि बात करते हैं सिम्प्स ये नहीं देखते औरत पहले कैसी थी बाद में कैसी थी, बस औरत का अटेंशन मिले तो शादी कर लेते हैं ये लोग। लेकिन हम MGTOW मैन, हम एक दूसरे को रिमाइंड ये करते रहते हैं कि वॉल आएगा, औरत को हिट करेगा एंड उसके बाद ख़त्म हो जाएगी उसके फ़िज़िकल अपीयरेंस वगैरह सब, और उसके रिप्रोडक्टिव सिस्टम वगैरह एकदम ख़त्म हो जाएगी यार। You will just be stuck with her personality and अगर वो भी ख़राब है तो भाई ख़त्म हो गई ज़िंदगी। आप उसे डिवोर्स दोगे तो आपके पैसे लेके निकलेगी, ज़िंदगी ख़त्म, आपकी ज़िंदगी चुद गई समझो। तो बस आज के लिए यही है, औरतों को ना दे भाव, अपने आप पे वर्क करें, अपनी फ़िज़िक पे वर्क करें, अपने बिज़नेस पे वर्क करें, अपने पैशन पे वर्क करें। औरतों को चलते फिरते एक आध चोद दें इधर उधर, फक बडीज़ बना ले, वो आपकी मर्ज़ी है, मैं तो वो भी रेकमेंड नहीं करता। लेकिन कमिट ना करें औरत के साथ unless you find a virgin. ये मेरा रूल है, लेकिन वो नहीं मिलेगी आप लोग को, मुझे भी नहीं मिलेगी, किसी को भी नहीं मिलेगी, unless you are very lucky. Then उसको आप अगर पकड़ के रखें तो आपकी मर्ज़ी, वरना फ़ायदा नहीं है बॉयज़, फ़ायदा नहीं है। फिर मिलते हैं कल, धन्यवाद।